हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम दो तीन टॉपिक्स कवर करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। हर एक जो भी एग्जाम आता है उसमें इसमें से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहले ही होता है वेल कंडीशनड ट्रायंगल क्या होता है। हमारे पास वेल कंडीशनड ट्रायंगल वो होती है जिसमें हमारे पास एंगल जो है वो 30 और 120 के बीच में होती है। मतलब कि आपको पता है चैन SURVEYING जब भी हम आ, करते हैं तो हम जो एरिया है उसको हम जो है ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। मैंने आपको पहले भी बता दिया, अगर हमने फॉर एग्जांपल इस एरिया पे सर्वे की, इस एरिया पे सर्वे की तो फिर हम इस एरिया को जो है छोटी ट्रायंगल्स में डिवाइड करते हैं। तो ये ट्रायंगल्स जो है ये वेल कंडीशनड ट्रायंगल्स होनी चाहिए ताकि हमारे हमारे पास जो है कैलकुलेशंस में या फिर ड्राइंग में हमें प्रॉब्लम ना हो। तो उसके लिए जो है ये जो एंगल्स होती है, ये ट्रायंगल की एंगल्स, ये एंगल और ये एंगल, ये जो है इनकी वैल्यू जो है थर्टी से कम नहीं होनी चाहिए और वन ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ये एंगल्स जो है इनकी वैल्यू जो है थर्टी से कम नहीं होनी चाहिए और वन ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब कि ये जो एंगल्स है थर्टी और वन ट्वेंटी के बीच में होनी चाहिए, उन्हीं को हम वेल कंडीशनड ट्रायंगल कहते हैं। तो वेल कंडीशनड ट्रायंगल हम कहते हैं अगर हमारे पास एंगल जो है थर्टी और वन ट्वेंटी के बीच में होती है। तो डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेल कंडीशन ट्रायंगल किसे कहते हैं। एक best possible well condition triangle is equilateral triangle. जो हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल होती है वो एक परफेक्ट एग्जांपल होती है वेल कंडीशन ट्रायंगल की। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसके तीनों साइड बराबर होते हैं। तीनों साइड अगर बराबर है तो ये एंगल जो है ये 60 डिग्री, 60 डिग्री और 60 डिग्री के इक्वल होंगे। तो ये जो 60 डिग्री एंगल है ये 30 और 120 के बीच में लाई करती है। तो ये जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होती है ये हमारे पास एक बेस्ट एग्जांपल होती है वेल कंडीशनड ट्रायंगल की। तो well condition triangle I hope समझ में आ गया है आपको। वेल कंडीशन ट्रायंगल क्यों होना चाहिए मैं आपको ऐसे बताऊं कि अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, फॉर एग्जांपल हमने ट्रायंगल बना ली ऐसे, यहाँ पर जो है यहाँ पर हमें जो है प्रॉपर दिखाई नहीं दे रहा है कि कैसे हम प्लॉट करेंगे इसको। अगर हमारे पास छोटा एंगल होगा या फिर कोई ऐसा एंगल होगा जो ज़्यादा बड़ा होगा तो यहाँ पर भी जो पॉइंट है इसको हम जो है प्रॉपरली प्लॉट नहीं कर सकते हैं। इसीलिए है जो है ट्रायंगल होनी चाहिए वेल कंडीशनड ट्रायंगल। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास प्रोसीजर फॉर चैन SURVEYING। जो हमारे पास चैन SURVEYING होता है उसका प्रोसीजर जो होता है उसके बारे में आपसे जो है पूछा, पूछ लेता है कि अगर फॉलोअर के पास इतनी ये हमारे पास एरोज है तो आप ये बताओ कि हमारे पास लेंथ हमने कितनी कैलकुलेट की है। तो लेंथ कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास क्या होता है, फॉर एग्जांपल हमें इस लाइन पे चैन SURVEYING करनी है, तो हमारे पास यहाँ पर होता है, एक तो होता है लीडर, ये चीज़ें आपको याद रखनी है, लीडर होता है, एक होता है फॉलोअर। तो लीडर और फॉलोअर यहाँ है, इनको मेजरमेंट फॉर एग्जांपल यहाँ से करनी है, इस पॉइंट से हमें मेजरमेंट करनी है। तो फॉलोअर जो है यहाँ पर ही बैठता है, लीडर जो है वो चैन को लेकर यहाँ पर पहुँचता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर, यहाँ तक चैन उसकी आ रही है, तो लीडर चला गया इस जगह पे और फॉलोअर यहाँ पर ही बैठा हुआ है। तो लीडर जो है, लीडर एरोज जितनी भी होती है वो लीडर के हाथ में होती है। पहले जितनी भी एरोज होती है वो लीडर के हाथ में होती है। जब लीडर ने यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक एक चैन मेजर कर ली, फॉर एग्जांपल हमारे पास 30 मीटर की चैन है, तो लीडर ने 30 मीटर मेजर कर लिए। जब लीडर ने 30 मीटर मेजर कर लिया, ये पॉइंट तो पता ही है, फॉलोअर यहाँ पर पकड़ेगा चैन को और लीडर यहाँ तक पहुंच, पहुंचाएगा चैन को 30 मीटर तक। तो यहाँ पर जब लीडर ने एक चैन मेजर की तो यहाँ पर वो एक एरो गाड़ देगा जमीन में, एक एरो, एक एरो गाड़ देगा। इसके बाद क्या हो जाएगा, तो लीडर अब यहाँ चलेगा और फॉलोअर यहाँ इससे यहाँ चलेगा, तो फॉलोअर यहाँ पकड़ेगा चैन को और लीडर यहाँ तक आ जाएगा, तो 30 मीटर फिर से मेजर कर ली और यहाँ पर एक एरो गाड़ दी ज़मीन में, दूसरी एरो। जब फॉलोअर यहाँ पर आ गया, इसने ये एरो हाथ में उठाई और यहाँ पर चैन रखा, फिर यहाँ तक मेजर किया, फिर ऐसे ही लीडर आगे जाएगा, लीडर आगे जाएगा और फॉलोअर यहाँ पहुँचेगा, तो 30 मीटर मेजर करेगा, यहाँ पर एक और एरो लगाएगा और फॉलोअर आ जाएगा, तो यहाँ पर ये जो एरो है इसको उठा लेगा। तो मतलब कि फॉलोअर अगर यहाँ पर पहुँच गया तो यहाँ तक फॉलोअर के हाथ में दो एरोज आ गई, उसका मतलब कि फॉलोअर के पास दो एरोज आ गई, तो हमने 30 30 60 मीटर जो है मेजर किया है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जितनी एरोज फिर फॉलोअर के हाथ में आ जाती है लास्ट में, उतनी हमने चैन लेंथ मेजर की है। फॉर एग्जांपल अगर आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन में, क्वेश्चन ऐसे पूछा गया आपसे कि हम 20 मीटर चैन से मेजरमेंट कर रहे हैं और हमारे पास फॉलोअर के हाथ में, फॉलोअर के हाथ में हमारे पास फॉर एग्जांपल 5 एरोज है, 5 एरोज है, तो फॉलोअर के हाथ में 5 एरोज है, मतलब कि उसने 5 चैनल्स मेजर की है, तो मतलब 5 इंटू ट्वेंटी मतलब फाइव टू ज़र टेन, तो 100 मीटर हमने मेजर की है लेंथ। ऐसे ही अगर हमारे पास 30 मीटर की चैन है, 30 मीटर की चैन है और फॉलोअर के पास हमारे पास फॉर एग्जांपल फॉलोअर ने अभी तक चार एरोज उठाई है, चार एरोज उठाई है, तो आपको बोलेगा लेंथ हमने कितनी मेजर की है, तो लेंथ हमने मेजर की है थर्टी इंटू एरोज हमारे पास फोर है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी मीटर हमने लेंथ मेजर की है। तो आपको ये याद रखना है, सीधा आपको याद रखना है, number of arrows with the follower signifies the chain length measured. जितने एरोज फॉलोअर के हाथ में होती है उतने ही हमने चैन लेंथ मेजर की है। जितने जो है एरोज फॉलोअर के हाथ में होती है उतनी हमने चैन लेंथ मेजर की है। मैंने बहुत बार ये क्वेश्चन देखा है, ऑब्जेक्टिव में पूछा पूछा गया है कि अगर फॉलोअर के पास पाँच एरोज है तो आप ये बताओ कि हमने लेंथ कितनी मेजर की है अगर हमारे पास 20 मीटर की चैन है। तो आपको ये याद रखना है फॉलोअर के हाथ में जितनी एरोज है उतनी हमने चैन लेंथ मेजर की है। तो I hope कि आपको ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। इसके बाद हमारे पास एक और टॉपिक है चैन SURVEYING में से, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रेंजिंग। रेंजिंग क्या होता है? रेंजिंग होता है it is the process of establishing the intermediate points along the straight line. जो हमारे पास रेंजिंग होती है इसमें हम क्या करते हैं, हम इंटरमीडिएट पॉइंट्स को लोकेट करते हैं चैन लाइन पे। मतलब कि ये फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक पॉइंट है और ये दूसरा पॉइंट है, यहां पर मैं दिखाऊं, ये एक पॉइंट है और ये दूसरा पॉइंट है। फॉर एग्जांपल यहां पर लेंथ जो है बहुत ज्यादा है, फॉर एग्जांपल 100 मीटर है या 40 मीटर रख लो आप, 40 मीटर है, लेकिन हमारे पास चैन जो है वो हमारे पास 20 मीटर की है। तो हम डायरेक्टली यहां से यहां तक 20 मीटर चैन से मेजर नहीं कर सकते हैं। हमें जो है यहां पर फिर एक और पॉइंट लगाना पड़ेगा ताकि हमारे पास जो है ये लाइन पहले स्ट्रेट लाइन में आनी चाहिए। क्योंकि अगर हमने 20 मीटर की चैन से मेजर किया, हमने ऐसे थोड़ा थोड़ा डायरेक्शन हमारी चेंज हो गई, हमने 20 मीटर यहाँ तक मेजर किया, फिर 20 मीटर यहाँ तक मेजर किया, मतलब कि यहाँ पर ये जो है ये डिफ्लेक्ट हो गई अपनी जगह से, तो हमारी लेंथ जो है वो ज़्यादा आएगी। इसीलिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक रेंजिंग रॉड रखते हैं ऐसे खड़ा, एक रेंजिंग रॉड यहाँ पर लगाते हैं और एक रेंजिंग रॉड को बीच में लेके आते हैं, बीच में लेके आते हैं और यहाँ पर फिर जो है इस रेंजिंग रॉड से इस रेंजिंग रॉड को बाइसेक्ट करवाते हैं यहाँ पर। तो इसके बाद हमारे पास ये जो लाइन आ गई ये हमारे पास स्ट्रेट लाइन में आ गई, इसी को कहते हैं रेंजिंग। रेंजिंग होता है इंटरमीडिएट पॉइंट्स को लोकेट करना along the chain line. It is process of establishing intermediate points along the straight line. Straight line के अलोंग जो है हमें इंटरमीडिएट पॉइंट्स को लोकेट करना है। फिर अगर हम चैन से मेजर भी करेंगे ये 20 मीटर आएगा और ये 20 मीटर आएगा, तो हमारे पास जो है स्ट्रेट लाइन में हमारे पास जो है एरर की एरर बहुत कम आएगा। अगर हम ऐसे मेजर करते, हम लोकेट नहीं करते ये पॉइंट, फिर हम चैन को थोड़ा गलत डायरेक्शन में लेके जा सकते थे, जिसकी वजह से हमें एरर आ सकता था। तो यही होता है रेंजिंग। तो अब क्या होता है, अब दो टाइप की रेंजिंग होती है, एक होती है डायरेक्ट रेंजिंग, एक होती है इनडायरेक्ट रेंजिंग। तो डायरेक्ट रेंजिंग मैंने आपको बता दिया, when the process of it is the process of establishing the intermediate points along the chain line when the stations are intervisible. मतलब कि अगर हमारे पास ये स्टेशन और ये लास्ट वाला स्टेशन जो है, अगर ये इंटरविजिबल है, हमें दोनों दिखाई दे रहे हैं, इससे ये दिखाई दे रहा है और इस पॉइंट से ये पॉइंट दिखाई दे रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक स्ट्रे एक रेंजिंग रॉड को यहाँ पर रखा, ऐसे एक रेंजिंग रॉड को यहाँ पर रखा, फिर इनसे यहाँ पर एक तीसरी रेंजिंग रॉड को रखा, फिर यहाँ से इसको देख लिया, तो ये स्ट्रेट लाइन में लेके आ, आते हैं हम। तो ऐसे जब हम रेंजिंग रॉड तीन रखेंगे तो इनको स्ट्रेट लाइन में लेके आते हैं, तो इसी को कहते हैं डायरेक्ट रेंजिंग। डायरेक्ट रेंजिंग कहाँ पर हम यूज़ करते हैं? डायरेक्ट रेंजिंग वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर हमारे पास दो सर्वे लाइनिंग के दो एंड पॉइंट जो है वो इंटरविजिबल होते हैं। ये पहली पहला ही पॉइंट ये है, डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है डायरेक्ट रेंजिंग हम कहाँ पर यूज़ करते हैं, वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर हमारे पास जो एंड पॉइंट्स है सर्वे लाइन के वो इंटरविजिबल होते हैं। और यहाँ पर एक और पॉइंट पूछा जा सकता है डायरेक्ट रेंजिंग। डायरेक्ट रेंजिंग के केस में हमारे पास मिनिमम जो है रेंजिंग रॉड्स कितनी चाहिए, मिनिमम रेंजिंग रॉड्स कितनी चाहिए, तो मिनिमम रेंजिंग रॉड्स एक रेंजिंग रॉड यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, तो मिनिमम रेंजिंग रॉड्स जो है थ्री रॉड्स हमें चाहिए होती है अगर हमें डायरेक्ट रेंजिंग करनी है। तो ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि डायरेक्ट रेंजिंग रेंजिंग के लिए हमारे पास मिनिमम रेंजिंग रॉड्स कितनी होनी चाहिए। तो ये था डायरेक्ट रेंजिंग जिसमें हम हमारे पास एंड पॉइंट्स जो है इंटरविजिबल होते हैं, मतलब इससे ये दिखाई दे रहा है और इससे ये दिखाई दे रहा है। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास इनडायरेक्ट रेंजिंग और रेसिप्रोकल रेंजिंग। तो इनडायरेक्ट रेंजिंग या रेसिप्रोकल रेंजिंग क्या होता है, ये वो मेथड ऑफ रेंजिंग होता है जिसमें हमारे पास जो है दो एंड पॉइंट जो है सर्वे लाइन के वो इंटरविजिबल नहीं होते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पर एक पहाड़ी है फॉर एग्जांपल, और हमें जो है ये पहला पॉइंट है सर्वे का पहला पॉइंट यहाँ पर है और यहाँ पर हमें दूसरा पॉइंट है।
इन दो पॉइंट्स को हमें रेंज कैसे करना, कैसे कर सकते हैं, इन दो पॉइंट्स को हम स्ट्रेट लाइन में कैसे लेके आ सकते हैं, तो उसी को कहते हैं indirect ranging. This method is used when the end stations are not intervisible. मतलब इससे ये दिखाई नहीं दे रहा है, इस पॉइंट से ये दिखाई नहीं दे रहा है और इस पॉइंट से ये दिखाई नहीं दे रहा है। ये पहाड़ी भी हो सकती है और कुछ ऑब्स्ट्रक्शन भी हो सकती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, due to the rising ground between them, मतलब कि इनके बीच में कोई ग्राउंड जो है वो राइज किया हुआ, पहाड़ी वहाड़ी होगी ऐसे, और due to the long distance between them, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस होगी इन दो के बीच में। अब हम क्या करते हैं, इसमें हम दो इंटरमीडिएट पॉइंट्स, यहाँ पर हमने एक इंटरमीडिएट पॉइंट देखा था ये वाला, और यहाँ पर हम दो इंटरमीडिएट पॉइंट्स देखते हैं। तो हम क्या करते हैं, हमने यहाँ पर एक इंटरमीडिएट पॉइंट देखा और यहाँ पर एक इंटरमीडिएट पॉइंट देखा। इन इंटरमीडिएट पॉइंट को लोकेट करने का एक मकसद होता है कि इस पॉइंट से हमें यह दोनों दिखाई देने चाहिए और इस इंटरमीडिएट पॉइंट से यह दोनों दिखाई देने चाहिए। मतलब कि यह अगर इंटरमीडिएट पॉइंट है, इससे यह भी दिखना, दिखना चाहिए और यह भी दिखना चाहिए, और इस पॉइंट से यह भी दिखना चाहिए और यह भी दिखना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, तो इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ पर ये जो है इस पॉइंट पे रेंजिंग रॉड रख के इसको यहाँ पर इसके साथ बाइसेक्ट करते हैं इन दोनों के साथ, और फिर लेके आते हैं यहाँ पर, यहाँ से इन दो को फिर बाइसेक्ट करते हैं। ये प्रोसीजर हमें दो तीन बार जो है रिपीट पे करना पड़ता है, तो उसकी वजह से ये जो है हमारे पास ये चारों पॉइंट्स जो है स्ट्रेट लाइन में आ जाते हैं, तो उसी को हम इनडायरेक्ट रेंजिंग कहते हैं। तो इनडायरेक्ट रेंजिंग में आपको याद रखना है, इनडायरेक्ट रेंजिंग में हमारे पास मिनिमम जो रेंजिंग रॉड्स होती है, मिनिमम रेंजिंग रॉड्स जो है उसकी ज़रूरत जो है फोर रॉड्स की ज़रूरत पड़ती है। मिनिमम रेंजिंग रॉड्स जो हमारे पास इनडायरेक्ट रेंजिंग के केस में होती है वो फोर रॉड्स हमें ज़रूरत पड़ती है।